नोन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स आवाज नीचे नीचे साले चेहरे का चट्डी बना दूँगा देखिए परताप ने कोई कानून नहीं तोड़ा इस पे कोई क्रिमिनल केस भी नहीं है कानून के मुताबिक आपको इन्हें इनके भाई से मिलने देना होगा कौन है बेटू वकील इजल वकील कानून सब मैं हूँ माए तो तुझे भाई से मिलना है मिलना तो जा हुझे आज जाए तरवलत मिलना कानून के मताबिगे मार दिया कानून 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 तुम भावीजी को समालो, मैं प्रतात को लेकामने ठीकाने पेचार हो प्रताप के सिवाब मेरा कोई नहीं है दीदी, दीदी, हम यहां से चले जाएंगे हमको कुछ नहीं चाहिए हम यहां से शेहर चले जाएंगे मैं प्रताप को मनाऊँगी वो मेरे बात जरूर मानेगा मेरा मच्चा मेरे बात कभी नहीं टालेगा रेडी साहब रेडी साहब मैं हाथ चुटती हूं रेडी साहब अगर मेरे बेटे दिल में कोई ऐसी वैसी बात है तो वो निकाल देगा वो निकाल देगा अपने दिल से मैं आपको वच्चत देती हूं बस है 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 आपको को बोलके, हाँ, तेरे पती को, तेरे पती को तूद्ट पिलाया हमें, और हमें, हमें ही, त्यजाना हमें ही, त्यरा मेटा सेंकर, अर्षीमाजी को मानने की तयारे में था, आज वा निकाल उसको, झी नी नी, झी टेंगा, परताप, उनके पास favour पुलिस है, सरकार भी उन्हीं की है, लेकन कब तक छिपेंगे? हम भी देखते हैं, परताब तुम्हारे पापा और तुम्हारा भाई हमारे अपने थे, उस साले तुम्हारे ही नहीं, इस आननपुर गाउं के हजारों जनत के दुश्मन है, तुम बस यहां रुको, डरना नही हम तुम्हारी हिवाज़त करेंगे, उन सालों से तो बदला लेना हमारा काम है, नहीं, मेरा काम है, जजबाती हो रहे हो तुम, के एक बार भी तभी बंदुख पकली है तुमने, नहीं, बंदुख नहीं चाहिए, यहीं कटार को समगा उंधियों में, तुम्हारे, जजबात समझता हूं मैं, लेकिन प्रणा इतना आसान नहीं है यह, तुम्हारे काम हम पे छोड़ दो, बाप मेरा, भाई मेरा, मा मेरी, बदला भी मेरा होगा, हम एक ऐसा प्लान बनाएंगे, कि नर्सम्ह, नागमनी और मन्दा, तीनों को एक साथ एक टाइम पे मारेंगे, नहीं, एक साथ महीं, अलग-अलग, एक-एक करके, और हर एके बाद, अगले को वक्त दोंगा, ताकि उसे मौत का खौफ महसूस हो, अलब मतलब मौक तो मौक्ती होगे उनके लिए, इतनी असानी से चुटकारा नहीं दोंगा, नागमनी ने प्लान बराया, मंदा ने किया, और नर्सिमारेडी ने ओडर दिया, तीनों को मारूंगा, और वो, वो गौंती, नर्सिमारेडी की पीवी, जिसे मेरी माँ ने बेहन मानते थी, उसके सामने बेस देगी मेरी माँ की, मेरी माँ को थपड मोरा, और वो चुप शाहब गड़ी देखती रही, सबसे पहले मैं उसको रोलाओंगा पुह झाना कर草 हो पिल अचल वो जालाओंगा दो झालाओंगा झालाओंगा जालाओंगा जाँ कि अखे विक गड़ा भादंगा टार, आटा करुछा तूर्स, पुछास टार शोलाओंगा जाट व्यास नाए चाहिए पूर्णापः झालाओंगा। झाल झाल बड़े बड़े महात्माओं ने कहा है कि भारत की आत्मा गाओं में बस्ती है इस मौामले में या तो वो अंजान थे या फिर मासू क्योंकि आज भी इस देश के कई इलाके एक विबत स्कूनी संघर्ष में उल्चे हुए है उनमें से एक जगह है आनन्दपुर और हिंसा का ये रक्त चक्र आनन्दपुर के इस रक्त रंजित संघर्ष में इतने लोग मरे हैं के उन महात्माओं के भारत की आत्मा अब यहां बस नहीं भटक रही है आनन्दपुर का ये चरित्र रक्त चरित्र है नर्सिम्हा देवा रेटी आनन्दपुर खस्बे के दबंग बाहु बली अमे फे नर्सिम्हा का एक बहुत ही वफादार आदमी वीर भद्र जो निचली ठीका होने के बावजूद अपने काम और रगन से नर्सिम्हा का इतना करीबी बन चुका था कि नर्सिम्हा अपने सारे काम वीर भद्र के हाथ में दे उसकी सलाह पे पूरी तरह निरभर हो गए ये देखकर नर्सिम्हा की विरादरी खास कर नागमनी रेटी इलाके में वीर भद्र की बढ़ती ताकत से बहुत जनने लगा वो वीर भद्र का सूपड़ा साफ करने के लिए घात लगाए बैठा था तो वहीं दूसरी तरव तेज तर्रार आदर्श्वादी वीर भद्र ने दबे कुछले सोशित समाज और निचली तुका नेता बन के आने वाले जिला परिशद जुनाओ की तैयारी में कमर कसली थी नसिमा रेडी के आशिर्वाद से इस जिला परिशद में जितनी भी सीटे हैं उन सब पर एक एक करके हम खुद बैठेंगे अब हमारे लोगों को हर रोज कम से कम आठ घंटे काम पीने का साफ पानी बच्चों के लिए शिक्षा और उनके आगे बढ़ने के अफसर प्राप्त होंगे लेडी साहब ने हमारी मेहनत और वफादारी को ध्यान में रखकर हम पर खरोसा करके हमें इतना बड़ा मौका दिया है तो हमें भी पहले से कहीं ज्यादा कड़ी मेहनत करनी होगी और हम करके दिखाएंगे मैं आप लोगों से वादा करता हूँ कि आप लोगों की मदश से हम नर्सिमार रेडी के हर सपने हर सोच को पूरा करके दिखाएंगे रेडी साथ अपने लोगों में गुसा है वेरवद्र जल्ला पर्षद की कई सीटे बाटा है अपने जातवालों को क्या मतलब अपने लोगों को हमारे लाके में तो कई लोग वेरवद्र के जातवाले भी हैं हमें सबी जातवालों का ख्याल रखना होगा वेरवद्र ठीकी कर रहा है कर रहा नहीं है सिर्फ खहरा है मतलब? आपका इस्तमाल कर रहा है वो आपकी ताकत को अपनी ताकत बना रहा है आप यहां बैटे हैं बाहर वो दावा करता पिर रहा असल लेडर वो है दो तरफा नुकसान है आपका कैसे? अपने लोगों की नजर में आप गिर रहे हैं आप दूसरी जातियों में जखां आपको बड़त मिलने थी उससे मिल रही है आपके दादा जिने एक बार एक बार पर परती है खूण खूण इस सडक पे बरसे काल सर्प लैराए नाक उठाए आग बिझे सब पत पर फन फैराए तो खीच खीच के फाण दजबलों को फिर ना कभी दस पाए डाल डाल पे भाण गाल ने खार फिर कोई पनप न पाए जाज सर्वास्वास्वासंबंद सनमति दनमन चिता की पस्मरम सर्वाशत्रुनां पेवत्वमरकता मरकत अर्थ तदसंबंद अर्थ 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 यद का चाहँ दाया है भाई यसी कोई बात ही नहीं है आप तो जानते हैं जबसे इंका एलेक्शन का हुआ है जराभी फूरसत नहीं मिलती पाई लागू भावी ओ वीर बद्र तुमारी तो बहुत शिकायत सुनने को मिल रही है भाई भावी शानी के बाद तारी भी शिकायती लगती है बस बाते मत बनाओ बहुत दिनों के बाद तुम पकड़ में आयो बैठो मैं सरा कॉफी बना रही है मैं अभी आया भावी अचानक इन समनों की सीटे कैंसल क्यों कर दी गई जरूरी है क्या जवाब देना तुमसे बहस नहीं करनी मैंने फैसला कर लिया है लेकिन एड़ी साब ये फैसला करने का हद तो खुद आपने मुझे दिया था बहस मत करो आप बेशिक जवाब ना दे लेकिन मुझे तो अपने लोगों को जवाब देना ही पड़ेगा ना तेरे लोग काप से हो गए रहे तेरे बाप दादा है क्या तू मैंने जबान दी है उन्हें किस से पूछ कर दिया तुमने रेड़ी साब सारी जिद्दगी इतनी मेहनत आपके लिए इतना काम करने के बाद ये सवाल कर रहे हैं आप मुझे एई है सान किया क्या काम करके हा उसके बदले में नर्शिमा जी ने कितना कुछ किया तेरे लिए मैं सब समझ रहा हूं नाग बनिए सब समझ रहा हूं मैं रेड़ी साब बहुत सहलिया मैंने अब आगे चल कर मैं इस बात को थमकी देता है नर्शिमा जी को अभी किया मना रहा है ने चांअ ने चांअ डालू डालू हमारे बॉर्ट दलता है अरी पशती है हमारे अहाने पर ने जाओन तौढी तो नहीं दना गुणा पता है डालो डालो अब तरितने फूसा है आप लोगों महें उन्हेते थीखं़ी चलता है करण किसे रहे हैं जलो यांजे मैं करण do नहीं खूप क्या किया राए हुआ पिछेगा कर रहा था ठर्म अ-अ-पित बालश्ट. यह समाज किसे ही साले की बबौती नहीं है पुझ जाद नी जित यह कुछ नहीं होता यह सिर्फ एक इंसान की लगाई है जो वो दूसरे इंसान से लगता है कौन सी किताब कौन से वेद में लिखा है कि तुम उनकी चाकरी, उनकी जी हुजूरी करने के लिए पैदा हुए हो और अगर लिखा है तो फार दो उस किताब को, कार को उस दुबार को जो तुमें नीच कहती है फोर दो उस हाग को जो तुहारे अंदर के इंसान को नहीं देख पाती आज तक किसी का दम नहीं था, कि चूब भी करें, और ये, जो खल तक आपके थल्वे चापता था, तब फ़रे हम स्याप देता फिर रहा है। कौन क्या है, ये तिखाने का मौका सिर्फ एक ही बार आता है, और वो मौका मिलता नहीं है, चीनना पड़ता है। के लोगों को आप ही के खिलाब कर दिया। नर्श मजेब, दूद पिलाया आपने, और आपको खाट से निकला। जिस हशिय से तुम्हारे पुर्खे इन सालों की समीन को चीर कर फसल उगाते थे, उसी हशिय, उसी कटार को इनके रक्त से लाल करने का वक्त आ गया है। अब हम अपने हक की लाई लड़ेंगे। साला, जब पेड की स्याक, जट से ही लड़ाई करने लगी। काटो। काटित्र हराय थीलों चनाया, घस्मान गराया, अधिश्वराया, निप्याया, शुत्राया, बीघंबराया, घस्माइगा काराया, नमों शिवाया, नमों शिवाया दुरका, वो मंदा है ना, कौन मंदा? वीर बत्रा का दाया हाथ, कहिलास जनरस्टोर्स की पीछे, वो सिवजी का मंदर है ना, उसके बगल में एक खर है उसका, एक एक उड़ाया, तौप तक मार दिया होता, नागमनी साप को बात करनी है तुछ्छे, ठेरा बती बात बेच देंगे, अगर इसके आने तक ये बात किसी और को बोली, घर सर्फ इसका सार आएगा तो चाहिस है तेरे पास हमारे साथ मिल और वेरभद्र को मार यह तो मना कर और अभी मर देख मंदा वेरभद्र को मारने के लिए हमें तुम्हारी जरूरत नहीं लेकिन वेरभद्र को मने में तुम्हारी जरूरत है वीर बंद्र को हमने मारा तो उसके सब वोटर्स सब वोटर्स सुनाव में हमारे खिलाफ हो जाएंगे लेकिन तू उसका वफादार तू मारा तो लोग सोचेंगे शक करेंगे कि कुछ गड़ बड़ा है वही से भी उसके साथ रहके क्या मिलेगा तुझे आज तो उसका नवकर उसके बाद उनके बेटे सेंकर और प्रताप का नवकर लेकिन अगर उसको हटा दिया तू लीडर बन सकता है रावन के मरने के बाद लंका की गड़ी राम को नहीं वी भीषन को मिली ना अेकिन वाद रावन को मिली भाद बावन को मिली ना यह रावन को लुझे कि अग्टरेन आप्ञ हो फाल जाउन है। छिखता है किसी की शरारत भी राज़त हुआ हो है। यह फीर बाद्रण! वीर बात्रम तुझे मारने आये हैं, तेरे साथ बसमज़ चालीस पचास मासूम लोग हैं, तुझे मारने के लिए जर्वत पड़ी, तो उन सब को भी मार देंगे, पाहर निकाला, नहीं तो पंस बड़ा देंगे सब को, एक औरत की तरह उनमें छुपके, तेरे साथ उन परवाएगा, या एक मर्द की तरह पाहरा के अकेला मरेगा, सोच ले तू! अरे कहार है, सामरिया के बाद करो! बंदा? हाँ! ढोगी, साले! अरे मंदा, क्या हो गया तुझे, क्यो करा ये से? भावी, जो रही है, भावी है, जोल जो करा था सब की हागों में, क्या लगा था? अब को बता नहीं चलेगा? अब को लुचा तूने, आज उन सब की तरफ से सबक सिखाने आया है, मैं! किस की तरफ से? क्या बोल रा है? जा क की तरफ से? क्या? अब तेरे को मांथदा था में! इस ये तेरे साथ था! क्याको पता है? अभाटी प्ठाच को logते है तूने! अब तूने मार थोगा! मार जो मार था! असर मन दे! मार मता! मुपना है, गुछे अगुछे धुति, नॐको थी ऩे को सवाइ स昨 स सा, भेलाए ढुनाः मुझाए! मुझा गुछिए था मुझा से कउन कि अगरी के साथ हुआ सवादा यादेना तू इसे मारता हुआ सबको दिखाई देना जी जाओ काम मत बिगाड मंदा चाज जल्दी चाओ चोरा मुझी चोरा मुझी सब दौं एक रहे हैं चाब अच्छा तेरा सवादा कैच्सर हो जाएगा नीटा जाओ, सब तेकर जाओ happiness मुझा कर दो पूरा हुआ बहुत बुडा हुआ तेरे अपने नहीं मारा है जब दुश्मन कांख के भीटर घुष के बैठ जाए तो कोई भी क्या कर सकता है वता है किसने मारा है सो लोगों के सामने मारा मंदाने तेरे बापको मंदाने मंधा ने सब के सामने मारा है पापा को मगर मंधा के पीछे कौन था इस साला नरसिमा रिटी नागमणी रिटी इन सब में सिर्फ मंधा ने नहीं मारा है जिन लोगों को सर पे बिठा के रखा था उन्होंने वीर भद्र मारा नहीं है अब ही उसका खून सिंदा है खून बाना है नहीं है बाउंगा और तब तक बैता रहेगा जब तक ये जमीन इनके रख से लाल नहीं हो जाती सर जो उटेगा धड़ से कटेगा कां होगे जेपेगा कहां पे बचएगा बात भर है काद, मोत की बीछी बीजात उठा तो गिरेगा, गिरा तो चिरेगा, ठेबा तो मिलेगा, जब दो मरेगा जाग, जाग, भाग, भाग, पच सके तो पचले आज आँधी है, ये जलजला है, पूरे जोर पर चला है किस में दम है जो लड़ा है कौन रह सका खड़ा है सबसे यठन सबसे प्रबल शस्त्र रचत रख्त चरित रख्त चरित रख्त चरित रख्त चरित रख्त चरित रख्त चरित सबसे यठन सबसे प्रबल शस्त्र रचत रख्त चरित जनाच नाच सारी रात क्या पता मैं कल दूं काट पीत पीत ढल पीत हाथ पाऊं मार धेठ नाच नाच उंगलियों पे नाच नाच रात सारी मोथ का हूं मैं मदारी बाज डंडरुजी कटारी अनन्दपूर यह कैसे जगह तुमरा अनन्दपूर रहने के लिए अच्छी जगह ना रहने के लिए और भी अच्छी जगह मतलब यहां शहर में राओ गया जी और पापा का नाम क्या है वीरभाद्र ब्रामन हो जी नहीं अगवान में विश्वास करते हो पहले खुद में पैर नहीं जू सकते थे किसके हाँ पैर इंप्रेस हो जाते पापा नंदिनी मैं कभी वो काम नहीं करता जिसमें मेरा मन नहीं मतलब क्या जरूरत है ये सब के शादी तुम से कर रहा हूं तुम्हारे पापा से नहीं वैसे अगर तुम चाहो तो तुम्हारे पैर चुने में कोई अध्रस नहीं मुझे कि मार खाई है कभी कि क्या बोले तुम मैं पहले में खुद में विश्वास करता हूं भर भगवाल में अरे बगवाल हर चीज में होते हैं तुम्हें हैं मुझ में हैं अध्रे पापा में हैं एक छोटा जूट बोल देते क्या चाता तुम्हारा मैं कभी जूट नहीं बोलता जूट मत बोलो ए चरी कहा है इसमें आज तो मुझे पहली बार मिले होते ना तुमसे बात तो क्या देखती भी नहीं में तुम्हें क्यों तुम इतने टेड़ेगो नंदनी सीधे लोग हमेशा टेड़े रिखते हैं प्रिशटो उमसे बात करना बेकार है क्या हुआ मेरे बाबा को मुझे कर चलोगा इस वक्त नंदनी को पता नहीं था कि प्रताब एक कभी न खत्म होने वाले सफर पे निकल रहा है नागमनी रेड़ी और नरसिमा देवा रेड़ी की भारी सुरक्षा के मद्दे नजर प्रताब का भाई शंकर जंगल में छिपके नागमनी और नरसिमा रेड़ी के सपोर्टर्स पे लगातार हमले करने लगा हर जजबे में मिलावट है प्रतिशोद घी हर जजबे में मिलावट है प्रतिशोद घी ये आज की महा भारत है यह जिर्फ रक्त चरिक्त है ये आज की महा भारत है ये आज की रक्त चरिक रक्त शक्त रक्त मिल्दू रक्त शक्त रक्त चरिक्त इन गुरिला हमलों के नतीजे से हम रत चरित्र में एक ऐसा किरदार आया जो राजनीती नहीं रत नीती का राक्षस था नागमनी रेड़ी का बेटा बुक्का रेड़ी प्रॉड़ी रेड़ी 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 पुग्गा ने पहले ही आनंदपुर को 20 सजी से किसी अंधे युग में ठकेल रखा था और अब वो शंकर के भाई प्रताप के आने की खबर सुन अपने बिल से बाहर निकला टाइरो केदर जा रहा है सुना है वो शंकर का भाई प्रताप रभी आया हुआ है चुनाओ तक चुप चुनाओ तक आओ उपर आओ हर रोज यहां के कई बंदूक उठा रहे थे किसान खेतों में हल चलाना छोड़ बं बना रहे थे अननंदपुर के ऐसे माहौल में प्रताप रभी ने अब कदम रखा दुर्गा है उन्ही में से एक है जिनोंने पापा को मारा था बाकी भी मिलेंगे पुलिस क्या करेंगे पुलिस की वज़े से तो यहों तक पहुचने की चोड़ तू इस सब में मत पढ़ तू अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे पापा भी यही चाहते थे ना तू पढ़ देख रवी मेरी यह लड़ाई सिर्फ उन लोगों के खिलाफ नहीं है जिनोंने पापा को मारा है उस सारे लोग सब सब जिनके लिए जिनके लिए पापा लड़ रहे थे उनके जिम्मेदारी भी तो मुझ पर आ गई ना और जब तक सब को सब को इनसाफ नहीं मिलता मा कैसी है अपने पिता की दिल तहला देने वाली मौट से प्रताप की जिन्दगी का पुलबुला पहले ही फूर चुका था इस इस इलाके के कई लोगों की तरह प्रताप ने भी पहली बार उस जजबी को समझा जिसके बारे में वो बच्पन से सुनता आया था ये खून खराबा नहीं अपनी आत्मा अपने वजूद की लड़ाई थी ऐसे में ये कहना मुश्किल है कि इस वक्त प्रताप चक्र व्यूँ के कितना बाहर था और कितना अंदर शंकर कैसा है वो ठीक तो है तुभारी दोस्त कोई नंदिनी का फोल आया था कोई किसी को बिना वज़े इतनी बेर है मिल से क्यों मारेगा इस किसम के लोग गर भी हो के क्या हमारी किसी के मुँपे लिखा होता है क्या कि उसके पीछे ऐसे लोग होंगे शुकर करो तुम सही सलामत बैठे हो गर में देखो नंदिनी गल्ती सबसे होती है तुम प्रताप को भूल जाओ पापा मैं प्रताप से प्यार करती हूँ और यह जो भी हुआ है उसके पीछे का सच जाने बिना मैं अपना इरादा नहीं बदलूँगे देखो अलो अलो लंदिनी प्रताप प्रताप तुम कहा हो प्रताप? तुम जीकता हो यह क्या हो प्रताप मेरे मेरे पापको मार्डालं गंदिरी मैं सिमोध मेले कियो ने मैं कभी सूच में नी सकता था और भावी तो टूक सी कही और अब मेरे भाईया के पीछे पुलीस पड़ी हुई शंकर मिल गया है जिंदा? जिंदा? हम? जिंदा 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 यॉ जिंदा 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 इधर किदर है इधर आपके थाने में कौन बोला तेरे को देखिए मुझे खाबर मिली है उसे आज ही पकड़ा है अपने किदर है मेरा भाई है आवाज नीचे नीचे साले चेहरे का चट्डी बना दूंगा देखिए परताब ने कोई कानून नहीं तोड़ा इस पर कोई क्रि वकील कानून सब मैं हूं मां है तो तुझे भाई से मिल ना है हे अजय जाथा दूंगा यह ले बहर अध मिला आप वो गया वरत मिलाप कानून के मुताबिक ही मार दिया चुछ कि काली है तुम में दोगिंटे शसक्वाज मार दिया प्रतात को लगामने थी काने पेचारा कुछ टेड़ी साव, मेरा पति और मेरा पेटा दोनों मारे गए। इस दुनिया में प्रताप के सिवाब मेरा कोई नहीं है। दीदी, दीदी, हम यहां से चले जाएंगे। हमको कुछ नहीं चाहिए। हम यहां से शेयर जले जाएंगे। मैं प्रताप का मनाऊँगी, वो मेरी बात जरूर मानेगा, मेरा बच्चा मेरी बात कभी नहीं ठालेगा, रेडी साब, रेडी साब, मैं, मैं हाथ चुटती हूँ, रेडी साब, अगर मेरे बेटे दिल में कोई ऐसी वैसी बात ही तो और निकाल देगा, वो निकाल देगा परताब, उनके पास पावर है, पोलिस है, सरकार भी उनहीं की है, लेकिन कब तक शिपेंगे, हम भी देखते हैं, परताब तुम्हारे पापा और तुम्हारा भाई हमारे अपने थे, उस साले तुम्हारे ही नहीं, इस आननपुर गाउं के हजारों जन्त के दुश्मन है, तुम बस यहां रुको, डरना नहीं, हम तुम सदला लेना हमारा काम है, नहीं, मेरा काम है, जजबात ही हो रहे हो तुम, के एक बार भी तभी बंदुख पक्ली है तुमने, नहीं, बंदुख नहीं चाहिए, नहीं कटार को समगा हूं थियों मैं, तुम्हारे जजबात समझता हूं मैं, लेकिन प्रठाप इतना आसान नहीं है ये, तुम ये काम हम पे चोड़ दो, बाप मेरा, भाई मेरा, माम मेरी, बदला भी मेरा होगा, हम एक ऐसा प्लान बनाएंगे, कि नरसम्ह, नागमनी और मन्दा, तीनों को एक साथ एक टाइम पे मारेंगे, नहीं, एक साथ महीं, अलग-अलग, एक-एक करके, और हर एक के बाद, अगले को वक्त दोंगा, ताकि उसे मौत का खौफ महसूस हो, मतलब मौक तो मौक्ती होगे उनके लिए, इतनी हासानी से चुटकारा नहीं दोंगा, नागमनी ने प्लान बढ़ाया, मन्दा ने किया, और नरसम हरेडी ने ओडर दिया, तीनों को मारूँगा, और वो, वो गुमती है, नरसम हरेडी की बीवी, जिसे मेरी माँ में बहन बानती थी, उसके सामने बेज़दी की मेरी माँ की, मेरी माँ को थपड़ मुरा, और वो चुप शाहब गड़ी देखती रही, सबसे पहले, मैं स्कुरूलाओंगा, झाले लागंगा, पलाओंगा, ताय को शाहब देखती है, झाले लागंगा, जिसे रही, बाले ख़ी, बाले देखती है, झाले वो, ठाले ताव़ शाहब शाहब पहले भी, पुजाशास्तम अस्तके अगनी यस्यसहेव अस्ति ब्रह्म हर्ममतों मेवाइती देवा क्या इदाने मजाया तु सर्वनम तुम पहाँ पेटे पहुशी एक चिल्ली बढ़के गुमते रहते हो जो अरो क्यो राटल ओखंचिया है कत जो सबक्तियाओ Okay तो गुमति पिटी रहत費 एए तियां कि अन्टा की गनने कुम नहीं है क्यों नहीं माठ डा-ँ norma Kgi यॉरा लए प्थे नहीं क्यों यथिhing क्यों बोरकली हमारआकियों यह मारक्यों इनो यह क्योड़ी एका कि उस पिल्ले को पेले ही मालना चाहिए था सब आपका वज़े से हुआ है चुनाओ तक चुप चुनाओ तक चुप मर कर लड़ो के क्या चुनाओ उक्ताओ चुप आँटी हमने नंदीनी बात कर रही हुआ प्रताप ने अपसे कहा होगा हाँ बेटा जानती हूं कैसी हो अम में ठीक हो आँटी आँटी प्रताप कहा है पता नहीं वो मैंने टीवी पे देखा कि नरसी मादेवा रिडिकी खून में प्रताप को जिम्मेदा ठेरा है क्या वो सच है आंटी? मैं जाहती हो कि यह सच हूँ आंटी में प्रताप के मिना नहीं जी सकती तू सूचती है तू आउरत है छोड़ देगा अलग सूचती है प्रताप किधर है नहीं बताया पीस पीस काटूँगा कि यह सब्सक्राइब देगैं झेंड़ दूचती है झालग सुचती है झीमिता कि यह दोड़ दूचती है दू सकती है यह हैं-दोती तू मोड़ प्रताप कि अजिए ऊना स। नहीं दूब परताप को जजब डा़ग कर दो कर दो मुझे माफ करना मा यह बुकका रड़ी इतना गिर जाएगा मैने सोचा भी नी था रहने दो प्रता किसी को क्या पता था कि बुकका ऐसा करेगा अरे लो न माजी थोड़ा सा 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 नें दिनी का फूना है ता अच्झान सिरु Σवन्स मैं वक्वाल्ट Фट्फ unterstüt युच्श कर देख। दो कि तो डीट बारे में पढ़ा और सुनाओगा सब सच है मैंने नर्जमा रेड़ी को मारा है आगे चल कर और भी कुछ लोग है जिने मारूगा बज़े है मेरे पास मेरी जान खत्रे में है और जो भी मेरे साथ रहने का फैसला करेगा उसकी जान भी खत्रे में होगा बंचरे से आदमी के साथ तुम्हें अपनी सारी जिंदकी पितानी है या नहीं यह फैसला तुम्हें करना होगा कर चुके हूँ कर चुके हूँ मैं आप से पूछने नहीं, सिर्फ पता में आए. आपकी बेटी को ले जा रहा हूँगा, नंदनी की देखवाल मैं आपसे बहतर करूँगा, आशिरवाद देना चाहते हैं, थुदी ची, नहीं देगे तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा. शुकर रहा हूँगा. मंगलं भगवान विंदू मंगलं गरुड़ थजर मंगलं उन्डरी काक्ष मंगलाय थनोहरी कर्allवो विंदू कर्काष कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर संन्स के तु सान्ड बन गया वरीब तेरी मुर्गी की ताम बन गया ले मचे से चवाचा चवाचा क्या जमीदार का हे का तुर राचा हम निकालेंगे तेरा जन्नाजा पैसे बाला हो, वो पैसे हम आए मुर्तवा, मुर्तवा, मुर्तवा गरिबों के सिने पे चल रही है कारे सड़ी सर कारे तेरी, उझे तलबाए तेरी की जड़र बड़र जल laisse बयादाई pra शयाल सावा नधाई क की की लग दोसा किन लुचए कालन की कैसा का में से Parkinson छोप नधाई दूछra के तो से आ goofy है की जल देखो ड़र पंटार टेख just रहा लुझका की बategकested का अरे जियारे सैसे बादा एसी में तू सोगो है जी में तू खाना है हमें बूखा रखके तेरे बाब का क्या जाता है विदेशी से तुमारे कपड़े में तो बात नहीं हमार सक धोड़ा सा तेर भी परदाश नहीं यू ना दी पैसे बादा देच्यारे साला पैसे बादा खाथ को एक तिन का जंगल जला जाए एकिन डिया मिलके जहली ने साब को खा जाए अरे बैसे बादा जाचा बैसे बादा पैसे बादा पैसे बादा झाल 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 महाबारत है ये आज की झाल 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 जहाब, मन्दा को मार दिया काहूल, प्रतापी होगा खर से बाहर में निकल रहा है नागमणी पुलिस की छावनी बनी हुई है उसका घर ऐसी पुलिस परड़क्शन तो आज तक किसी को नहीं दी बड़े बड़े असर रोज चाय पीने के लिए वहां आ रहा है देख आकी, एक बात बोले हैं दुनिया में आज तक कोई पुलिस किसी को बचाया है क्या अरे सेर, सैकड़ों को बचाया है, सैकड़ों को सैकड़ों को नक्सलेट्स तुम लोगों को मच्चरों की तरब मार रहे हैं उपर से नेता लोग लात लात मारते रहते और नीचे से गूंडे गल्ली से डिल्ली तक थपकी थपकी देते रहते सैरम नहीं आती क्या पहले खुद को बच्चा लो, बाहत में दूसरों को बच्चा न क्या मजात कर रहे हैं सैर, एक दो छुटी छुटी बातों का आप लोग बतंगल बना देते हैं बुरा लगा, छोड़ दो, अच्छा तो रधी का क्या होगा पकड़ा जाएगा सैर, क्या पकड़ते हैं, काउन पकड़ते हैं, घजबतरा का बूत, फिर मजाब कर रहे हैं सैर, सैर, अगर आप लोगों को पोलिस पर भरोसा नहीं है, तो फिर हम लोगों की सिक्यूरिटी क्यों लेते हैं आप, है, मेरा लाइफ तेरे दिखाने के लिए ये सब ड्रामा करना पड़ता है, इसलिए तुम्हे रखा है, तुम पर भरोसी की वज़े से लुबा कुचे पर लोगों की वज़े तुम्हें औरु साल१ा, पुलिस की विषमया, मारा माँ भापको वो ये वो ये वो यो यो ये वो ये वो पापँ और उल हाथ नहीं लगाना पोस्त मॉटम के लिए लेके जा रहे बॉड़ी जम हाथ मत लगाना बॉड़ी ले जानी पड़ेगी प्रोसीजर है जाना हाथ लगाने का नहीं जाना हमें चो कुछ भी करना है वो इस बात को धान में लेके करना है अब देखो ना तुम्हारे पढ़ा एक ओफिसर था फ्याराब था उसका अगजबती रहो वो हमारे लिए कम और नागबनी रेडी के लिए ज्यादा काम करता था तुम्हारे बात में भी यह होगा जिस्ट पिकज यहारा अनेस्ट पुलिस ऑफिसर एक दिन में तुम सब कुछ थोड़ा बदल दोगी बिलकुल सही बोले सा अरे तुम वह साथ सुबही कुछ इंफोमेशन के सिलसले में आया था है दरबद वपस जा रहा हूं छोचा रास्ते में हलो बोल दो इन से मिलो अश्विनिस से ना और यह है मोहन प्रसाद, इंट्रिजिन्स ऑफिसर हलो अश्विनी जी हाई सुना है आपके बारे में काफी कुछ आपके बारे में भी सुना है मैंने प्लेशर मीटिं यू Same here, thank you आप नए sir, आप खाये अर थाहो बहुत बढ़ीया पिर्माना है मुझे नहीं चाई आप खाये मुझे नहीं चाये मुझे नहीं चाहिए हो गए मिस्टो मोहन कनुंगो साब के विचारों से सहमत है नो वड़ा मीन जब तक सिस्टेम बदलेगी तब तक भुक्का रेड़ी सब कुछ लूट के चला जाएगा और आम कुछ भी नहीं बचा पाएंगे ऐसा मुझे लगता है बचाना और लूटना तो सिर्फ एक नजरिया है श्विन जी जिसका फैसला अगर आप करनल पर छोड़ दे तो बेतर होगा पुलिस जजबाद से नहीं किताब से चलती है जिसे हम कॉंस्टिटूशन कहता है जो नहीं किसी के साथ है और नहीं किसी के खेलाफ आपके कहने का मतलब है कि पुलीस को बस हाथ वे हाथ दरे बैठर रहना चाहिए राइट बिल्कुल गाने बभू के तीन बंदर होगी तरह बुरा मत देखो बुरा मत सुनो बुरा मत कहो हमारा टाइम आने तक और हमारा टाइम तो इलेक्शन के बाद ही आएगा फिल्म स्टार शिवाजी एक नई पाटी शुरू किया है बहुत बड़े बदलाब के हवा है इस बार नतीज़े देखकर ही खेल खेलना बेतर होगा हमारे लिए शिवाजी आनन्दपुर में एक मीटिंग करने वाले है इडिनो अब देखना बुका क्या करेगा उक्का रेड़ी ने प्रकाव ब्रवी को मारने की बहुत कोशिस की पर जंगल में चिपे प्रताप तक वो कभी पहुँच नहीं पाया मेरा बाप का भूख भटक रायर इधर उधर चारों तरफ इस तोरान चुनाओं की घोशना की गई अपनी पार्टी की गिर्ती लोग प्रियता पिता नागमनी रेड़ी की मौद से लगा धक्का और प्रताप के बढ़ते प्रभाव के मद्दे नजर बुका ने अपने भाई पुरू रेड़ी को चुनाओं में खड़ा किया खड़ा हो रहा है मेरा भाई जीतना चाहिए जो भी खिलाफ खड़ा हो तांकार दो अपनी यादकार भूमिकाओं से दिल जीत लेने वाले फिल्मों के नायक शबाजी गाओ की सोच थी अगर लोग उनकी फिल्मे देखने के लिए लाइन लगाते हैं तो लाइन लगा की वोट क्यों नहीं देंगे और वही जनता अगर उन्हें फिल्मों में नायक के किरदार में देखकर सिक्चे उचालती है तो फूल उचाल के जन नायक क्यों नहीं बनाएगी इसी सोच के साथ शिवाजी ने राज के चप्पे चप्पे में मीटिंग्स शूर की और उसी दोरा वो आए आनन्द को पर उन्हें ये बता नहीं था कि यहां सिर्फ बुक्का का सिक्का चलता है सव सव गुंडों को सिल्वर स्क्रीन पे अकेले पीठने वाले सुपरिस्टार शिवाजी को बुक्का ने आनन्दपुर से भगा दिया इससे शिवाजी के अहम को चोट पहुंची उन्होंने अपने सलाकार राम मूर्ती से सवाल किया इस हमले के पीछे कौन है बुक्का रेड़ू हमारे आपोजिशन में जो लड़ रहा है उसका भाई है वो यहां के लोग बोलते हैं कि बुक्का एक राक्षस है यहां तक बोलते हैं कि अगर उसे साप काटे हैं तो साप भी मर जाएगा फिल्मी डायलग मत बोल राम मूर्ती यह डायलग बोलना मेरा कामेर डेमोक्रिसी में बुक्का जैसा राक्षस कैसे हो सकता है कैसे के सवाल का क्या सवाले से है तो है तोहारा मतलब यह कि इस पूरे इलाके में कोई भी ऐसा माई का लाज नहीं बुक्का जैसे राक्षस का मुकावला कर सके है बाप विरबत हक की लाई लड़ेंगे भाई शेंकर अर बल होन बहेगा यहां दोनों का कतल हुआ और बदले में निक्राइब प्राप इस चारो बाप प्राप बदले प्राप गॉम यह इसे वाई मेर बच्म आचाहिए दो कर जो जड़िए कर दो अमेर से ताश्याद मेन अचाहिए अचाहिए हैए ताश्याद कम अच्ति के अग अगवान अगवान वेता है बहुत सुना है तेरे बारे, बहुत, अमीद है उसमें से कुछ तो सच होगा, मुझे पता नहीं है अपने क्या सुना, यह नहां बता है रेस को, रताप, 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 I like you, तुम अच्छा काम करने वाला एक बुरा इंसान है, तुम्हारा गुड भी अच्छा, बैड भी अच्छा, लेकिन क्या है, तुम बहुत छोटा आप्म है, इतना बड़ा होने के बाद भी, माएं और यह डिमोक्रिसी, भुक्का जैसे लुच्चा, और इस मक्की का पर भी नह काट सकता, हाथी अगर चीटी के उपर पह रख दे, तो चीटी मरता नहीं, उसे मसलना पड़ता है, तुम्हारे अंदर वो शम्ता आए, तुम्हारे उने के बहुचू, आज भी बुक्का है, ब्रादर, सिर्फ करांटी कारी तरीकों से, सैक्ड़ो साल में किसी ने किसी का क्या उखाड लिया, अगर तुम्हार तुम्हार नीती छोड़कर, राज नीती में आए, तो मैं तुम्हें कुरसी पे नए, कानून के सर पे बिठा तूँगा, लेके उस पार नचाएगी जुदा राख कोई, भीड के साथ ही दल्ल में उतरना होगा, तम आदमी समझतर दीता है, दिमाख वाला है, दिमाख का इस्तमाल कर भावा, लेकिन जल्दी, टापिक इस होगा, को मैं लगता है तू, उसका वरोसा कैसे गड़ सकते है, जा सोच रहे हो ख़ाई। तदब बुक्का कैसा आदमे हमें तो पहले से ही मालो लेकिन इसका किस्सा सुनने के बाद मुझे तो सॉले को क्या हुआ ए बबु बोलना मेरा नाम बाबु कादरी है मैं एलेक्टिशिन का काम करता हूँ मोटर वाइरिंग के सिसले में मैं दूसरे शहर गया था यह एक सोला साल की छोटी बैर और जब तक मुझे ख़बर मिली मैं वापस आया मेरे बहन का रेप करके पुका ने उसको सड़क पे बेग दिया था अपनी बहन को लेकर के ठाने गया पुलिस ने रिपोर्ट लिगने से बना कर दिया बोला कि क्या गयारंटी है कि मेरे बहर कर रेप हुआ है क्या गयारंटी है कि मोच बोल रही है कि मैं आपको अपने आप को आख नगा लिए उसको लेकर रहुंपिटर बागा लेकर नेकर चृश्ते भही वह मरत की अई पहन की लाश को देख कर मुझे परदाश्ट नहीं हुआ बुक्का किने कांग घटेए लग सोब जानता hale कियसा और हादी में जानता है कि मेरे पहन नाता है सोब अप्रों आतो अदिवे रहें अब ido को मैं मारू मैं देखले dès आए अप्ली खाल सान दजानल आए बुल नए बसे है राै नितिक्र है का फी्स झाल बेटो तुम अकेले नहीं हो इस पुकका साले ने तुम्हारे जैसे कई गरीबों पर अत्याचार किया है लेकिन मैं चाहता हूं कि यह फिलाल तुम उसके बारे में भूल जाओ तुम पर तुम्हारी बीवी की, मां की, परिवार वालों की सिमे दारिया है एक पल के लिए भी मत सोचना की तुम अकेले हो हम सब तुम्हारे साथ हैं मैं वादा करता हूँ, तुम्हें बदला मिलेगा जाओ जाकर अपने घरवालों को समालो और अभी के लिए बुकरेडी को भूल जाओ नरसिमा रेडी को मारा तो नाग मनी था उसे उड़ा है तो अभी ये ये बुक का है कल उसे मारूंगा तो परसों कोई और पैदा हो जाएगा इस प्राबल्लम की जड़िक सिस्टम है और अगर ये सिस्टम बदलना है तो मुझे खुद सिस्टम बनना पड़ेगा शिवाजी साहब की सोच बहुत सही है बंदूग की ताकत से कही बड़ी राजणीतिक ताकत है और अगर वो ताकत मेरे हाथ में आई तो जो हाथ हमें आज रोक रहे हैं कल हमें सलाम करेंगे पापा और वैया का सबना मैं पूरा करूँगा और शिवाजी वो सीड़ी है जो मुझे मेरी मंजल तक पहुँचा सकती है मुझे बस एक एक नहीं शुरुआत की जरूरत है आज से यों छुप-छुप के पीछे से वार करना बंद अब मैं सामने से लड़ूरा अब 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 यह क्या इनी से निवटने वाले कामों के लिए मैं तुझ को पॉलिटिक्स में लेकर आया और तुम उनी को हमारे सामने फेंग रहे उन कामों के लिए मैंने अलग से रखे हैं अब यह तो सिर्फ तिखावे के लिए वह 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 देमा का इस्तमाल आज से तुमारा प्रमोशन किया ब्रादर आज से आज से अब क्या अब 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 कर सकते हैं गोली कभी भी किधर भी कहीं से भी चल सकती है याद रखो कि सिर्फ बुक्का ही नहीं बलके उसके साथ जुड़ेवे कई लोग हमारे दुश्मन हो सकते हैं मुझे खबर मिली है कि हाली में उसका भाई पूरू रेड़ी मैंगलोर गया था कुछ लोगों से मिले अपनी कुछ जात्वानों से मिलकर नागमणी और नरसेमा रेड़ी के कुछ परिवार वाले और सुपोर्टर्स हमारे खिलाफ साजिश कर रहे हैं हमें 2400 गंटे चोकन्ने रहना होगा इससे पहले की कोई वार हो हमें हर खत्रे को काट देना चाहिए हमारे सारे दुश्मनों की एक लिस्ट बनाओ और फिर हमारे हर दुश्मन और हर होने वाले दुश्मन को एक-एक करके उस लिस्स से मिठा दो हरे हरे रामा हरे हरे किष्ना मारे दे जो भी तुझसे टक रायेगा मारे दे जैसे ही प्रताप शिवाजी के साथ उतर पड़ा चुनावी दलदल में उसके दाहिने और पाहिने हाथ एके और उमकार कई आक्शन टीम बना के अपने शक और समझ से चुन-चुन के उसके दुश्मनों को ठिकाने लगाने लगे इस बुलेट और बैलट की जंग में प्रताप रवी बहुत तेजी से इस इलाके की पूरी राजनीती को अपने कबसे में लेने लगा जिसके बदले में बुक्का ने रवी के बहुत से लोगों को अलग-अलग जगाहों पे मौट का अमरित पिला-पिला के मारा उधर प्रताप ने अपना पूरा ध्यान वोट्रों का दिल जीतने में लगा की प्रजात अंत्र की बंजर जमी पे वोटू की बारिश करवाली और शिवाजी की पार्टी के साथ बहुत जोर से जीता जिससे शिवाजी ने प्रताप रवी को मिनिस्टर बना दिया अपने भाई बुरू की करारी हार से बुक्का एक बच्चे की तरह रोने लगा और उसके उपर कही मर्डर केसिस की वजए से इंस्पेक्टर अश्वीनी उसे अरेस्ट करने आई यू अर अंडर अरेस्ट बुक्का चल मैं तुमसे कह रही हूं बुक्का वाट चल मैं प्रहल पावर है उसके पास मिनिस्टर है वो सरकार उसकी मुठ्थी में है जंगल में जो जो सके साथ ही है खुंखार लोग है चाहर के सारे गुंडी उसके नम से कापते है इन हालात में तिरे लिए यही बेतर है जितों यह अंदर ही रहे तो अभिदे का प्रेदा हुआ है कि नहीं है लेपा आपका पेता है कि नहीं तू उसरे अमजादे ने कमारे बाप कुझा कुझ तो जय जहालत करना में सुलग पहला कहला किया अर्देन उस कप्ले पर में फोर्दो देखे... देङे तवी पे देखे... कुं जलता है मेरा प्रक्तु बलता है मेरा मेरा अट खालते है मेरा अट मैं संहेल काुज मेर के अ approached onay मेरада पहले उस को मेरेगा पुरू तेख यहां से नहीं निकल लाएगा तो मैं खुद को माण डालेगा पुक्का ने अपने भाई पुरू के चहरे पे नहीं उसकी आत्मा पे ठूका था वो चला मिलने सरजी से जो शिवाजी की ऑपोजिशन पार्टी के बहुत बड़े नेता थी सरजी की सबसे बड़ी ताकत ये थी कि सरजी लोगों को सच का वही रूप दिखाते जो लोग देखना चाते थी उनकी आकाश्वानी जैसी आवाज ही उनकी पहचान थी जिससे भीक मांगने की बारी अब फुरू रड़ी की थी लेकिन सरजी कभी किसी को भीक भी मुफ्त में नहीं देते सरजी से मिलना है नाइडू साहब नाइडू साहब मैं बुक्का पापा हम सब आपकी पाटी के हैं अरे आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा बहुत सारे जजों को जानते हैं आप आप कुछ भी करके कुछ भी करके मेरे चोटे भाई बुक्का की बेल करा दीजे बस क्या तो भी क्या तो भी करता हैं जब क्या करेंगे क्या करता ही कित्ते साल से आनंदपूर किसी हमारे पास थी कि उन्हें परताप की वज़े से निकल गी है जिसके पास प्रताप को माने का पस्नल कारण है उसके जजबात से निशाना लगाया तो कोली इसा ही लगेगी तो खड़कु क्या कर रही तुमें उन्हें कापड यह को पून करो ना यह तरह नया खर अरे आओ भाभी आओ वो उपर पांच बेट्रूम है और नंदनी तेरा जूला भी तो यह तेरा नया खर वहां पर डाइनिंग एरिया और किचिन और आगे चलके उससरफ हॉल क्या हुआ और मां खास तेरी लिए तेरा पूजा गाए खुश बुक्का रेड़ी बेल पे बाहर निकल गया सरजी की पहचान की मदद से बुक्का रेड़ी जेल से निकल के अंडरक्राउंड हो गया शहर के पीचों पीच एक रिहाइशी इलाके महेश्वरी कंप्लिक्स के फ्लैट नंबर 102 में अपना बिल बना की रवी को मारने की तयारी में लग गया इससे प्रताब के लोगों में खलबली मच गई ऐसे असहाय हालातों में प्रताब ने बुक्का का ठिकाना पता करने के लिए चार रास्ते अपनाए साम, दाम, दंड, धेड और बुक्का तक पहुँच गया प्रताब की एक्शन टीम एक गित्र की तरह उस फ्लैट के इर्थ-गिर्थ मंडराने लगी और जब बुक्का का एक नौकर सबजी खरीदने बाहर निकला तो प्रताब ने उससे किड्नाप करवा लिया बुक्का महिने का कितना देता है तुझे? सर, सर वह पासो रुपए मैं पांच लाक नौक खेल अब शुरू हुआ जब प्रताब बुक्का की सारी जानकारी लेके शिवाजी के घर पहुचा और मामले पे अपना नजरिया आराम से पताया इस पे शिवाजी का आदेश था बाबू एलेक्रिश है? बाबू प्रताब तेरे लिए एक तौफा है क्या साहब बुक्का उसर ड़ानी के लिए मैंने एक टीम बनाए उस टीम को तू लीड करेगा खाना लगा दिया है बुक्का को माने की मेरे और बहुत से लोग के पास वजय है लेकिन तेरी कहानी सुनने के बाद मुझे ऐसा लगा कि उससे बदले का सबसे बड़ा हकदार तू है तू है असर टैंकी महेश्वरी कॉंपलेक्स में बुक्का का फ्लाट है तूम लोग वहाँ लखड के प्रिज से पहुंचों बिल्डिंग के पीछे ही एक पुली स्टेशन है इसलिए एक काम तेजी से करना हो लेकिन ध्यान से यह लाका आबादी भरा है ध्यान रहे है कि किसी भी मासूम को किसी तरह एक नुक्सान नहीं पहुंचना जागा बिल्डिंग की फ्रंट एंट्री पर ही लाल शट पहना हुआ अब पेपर पढ़ता हुआ एक आदमी दुवारा इंतजार करेगा तुम लोग उसके पीछे और इसी के इशारे पर अंदर जाओ फ्लाइट नंबर एक सो तो और एक जरूरी पाँ तरवाजा खुलने वाला लाका अपना है झाल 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 मि… झाल नर्सिम्हा-देवा-रेटी की मौब के बाद से ही प्रताप रवी के नाम का प्रभाव ऐसा था कि शहर का आम आदमी तो क्या नामचीन गुंडे भी उसके नाम से डरते थे इसी वज़े से उसके खाने के बुलावे पे वो सिर्फ चौंके ही नहीं बलकि खुश भी बहुत थे पर उन्हें ये भी शक था कि प्रताप रवी उन्हें खाने के अलावा शायद और भी कुछ किलाने वाला है मेरे बुलाते ही आप लोगों का यहाँ फॉरन चले आने के लिए शुक्री उमीद है कि आप लोगों को हमारे रायल सीमा स्पेशल रावी संगटी और नाटकोडी बुलसु पसंद आए ये सब मा ने बनाया लोग कहते हैं कि तकरीबन सौ साल पहले यह कुछ नहीं था यह पूरा इलाका एक जंगल था अलग-अलग किसम के जानवर जैसे तेंदुए, चीते, गिद, सियार बिलकुल फ्री घुमा करते थे धीरे धीरे समय के साथ यहां शेहर बसा अबादी बड़ी और जंगल खत्म हो गया जंगल तो खत्म हो गया लेकिन उसके कुछ जानवर यहां रह गए इनसान की शक्रों में अपने अपने इलाकों में अपना जुर्म और अपना हुक्म आज भी चला रहे हैं आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रही हैं आज से अब से तुम लोगों की लूट पात गैंग बाजी खुन खराबा जमीन कबजा सब बंद हो जाना चाहिए यह मेरी रिक्वेस्ट नहीं बंदर नंदरी मैं मानुको मिठाई केलाओं मैं मानुको मिठाई केलाओं जनता एक ऐसी जात है जो कभी भी किसी की वफादार नहीं होती चाहे वो डेमाक्रसी हो या फिर कुछ भी और इस बात की प्रताप को राजनीती में आने से पहले ही समझ थी और इसी लिए उसने अपने कई तरीके अपनाए पुलीस स्टेशन में लिखी जाने वाली फायार प पोर्ट कचेरी में सालों खिचने वाले केस एक चाई की प्याली बे सुलचाने लगा रवी बिना चहरे वाली सरकार और अंधे कानून से तंग आये लोगों ने प्रताप के नाम को अपना सहारा बनाया जैसा जैसा प्रताप चाता था वैसा वैसा होता गया ऐसा नहीं था कि सभी उसके साथ थे जो नहीं था वो नहीं रहा पैसा जल्वा और ताकत ने प्रताप रवी को एक आदमी से एक सिस्टम बना गिया लेकिन प्रताप की जिंदगी हमेशा ऐसे ही ताकत भरे रास्ते से गुजरने वाली नहीं थी आगे चलकर उसके रास्ते में एक बहुत बड़ा रोड़ा आया उस कहानी का विस्तार रक्त चरित्र की दूसरे अध्याई में मेरी बहन पूरी जली हुई थी अपने बाई को देखी नहीं पाया वो पुरा विकर गया था जिस परिवार को बचाने के लिए में अपने बदले को भूल गया उसी परिवार को उसने खतम कर दिया अब मेरे पास सिर्फ बदला है वो मुझे मारना चाता है और मुझे उसे मारना पड़ेगा पहले उसी हराना है फिर मारना है हर कोई जो उसकी मदद करे या मदद करने की सोचे भी कुराद मैं मारने से नहीं उसे मारे बिना मारने से दरता हूँ अब क्या पतीत को सिर्फ याद रखो वरतमान को परखो और भविश का चिन्ता करो हुल खुल के सीने में पहता है जो लावा बन के हो रत है सशत है दाहित्राही जिसने मचाई कहदा इतिहास गवाबन के वो रक्त है सर्वत्त है पादुपुन की क्या परिवाशा दोज जान पतिशोद की भाशा आज के मारत की महाबारत में लूबा पुर्शित है कादुपुज. का भुचए इतory आज के बन के आज के Monod का भुचए इतory आज के आ-जबा कर दो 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 कर दो के दो कर देरा भूमी को ये दर्वार की देज से कहीं जिर्चड़ता राज दिला कहीं जल्दी प्रित्यों से जवे कहीं तू पानी कहीं वलिदानी देकर माया मुक्त है सद्धियां पीती युग युग पीते लागत लावो रंगत है एक ही रंग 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 ने पहता फिर भी में दुपावो है सहता जो आए इस से हर एक रिष्टा यही शादू यही बीत रहे रंग रंग जणिंवे आटचा इत रहे रख बच्चा इत्रे, रख बच्चा इत्रे रख बच्चा इत्रे